Hello everyone, welcome to our channel MCBMcb. Friends, आज हम एक फैंसी दुपट्टा साड़ी कुचू टसल्स डिज़ाइन बनाएंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ये मैंने टू एम एम के golden beads लिए हैं। नेक्स्ट मैंने सबसे स्मॉल साइज़ के, इससे भी थोड़े से स्मॉल साइज़ के golden beads लिए हैं। उसके बाद Big साइज़ के crystals लिए हैं। आप चाहो तो यहाँ पे golden beads, एंटीक बीड्स या फिर पर्ल्स भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें Cotton thread और नॉर्मल सेविंग नीडल लेना है। फ्रेंड्स, आज हम सिर्फ इन्हीं तीन मटेरियल्स को यूज़ करते हुए easy and beautiful fancy dupatta sareekuchu design बनाएंगे। सबसे पहले हमें नॉर्मल सेविंग नीडल में two strands of cotton thread लेके एक नॉट डाल लेना है। उसके बाद ये जो टू एम एम के golden beads हैं, इन्हें हमें स्टार्टिंग में टोटल चार बीड्स लेने हैं। इन चारों बीड्स को इंसर्ट करने के बाद Cotton thread का इस नॉट में से दोबारा से नीडल को पास कर लेना है और यहाँ पे इन चारों बीड्स को इस तरीके से स्क्वायर शेप में लाना है। फिंगर में धागा टाइट पकड़ते हुए ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के सेंटर में से नीडल को पास करते हुए यहाँ पे एक टाइट not बनाना है। इससे ये चारों बीड्स इस तरीके से स्क्वायर शेप में रहेंगे। नेक्स्ट हमें ये जो बीड है, इस बीड में से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद टू एम एम के golden beads, इन्हें हमें तीन बीड्स लेने हैं। इन तीनों बीड्स को नीडल में इंसर्ट करने के बाद जिस बीड में से थ्रेड पास हुआ है उसी बीड में अपोजिट डायरेक्शन में से नीडल को पास कर लेना है। इन तीनों बीड्स को इस तरीके से स्क्वायर शेप में लाना है। इन सभी बीड्स को हमें अच्छे से टाइटली स्टिच करना है। फ्रेंड्स, धागा अभी सेंटर के बीड में है, इसके साइड वाले एक बीड में से हमें नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद नीडल में हमें एक, दो, तीन, तीन टू एम एम के golden beads लेने हैं और जिस बीड में से धागा पास हुआ है उसी बीड में अपोजिट डायरेक्शन में से नीडल को पास कर लेना है और इन तीनों बीड्स को भी अच्छे से अटैच कर लेना है। नेक्स्ट हमें ये जो ऊपर के दो बीड्स है, इसके सिर्फ इस वाले एक बीड में से हमें नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद नीडल में हमें फिर से एक, दो और ये तीन, टोटल तीन बीड्स टू एम एम के इंसर्ट कर लेना है। उसके बाद जिस बीड में से थ्रेड पास हुआ है उसी बीड में अपोजिट डायरेक्शन में नीडल को पास करते हुए इन तीनों बीड्स को भी हमें अच्छे से टाइटली अटैच कर लेना है। ये इस तरीके से सभी बीड्स Tringle shape में आ जाएंगे। नेक्स्ट हमें फर्स्ट लाइन में ये जो तीन बीड्स है इसके सेंटर वाले बीड में से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद ये जो बिग साइज़ के क्रिस्टल है, एक क्रिस्टल लेना है और अब नेक्स्ट हमें सबसे स्मॉल साइज़ का एक गोल्डन बीड लेना है। दोनों बीड्स को इंसर्ट करने के बाद सबसे स्मॉल साइज़ के बीड को छोड़ के ये जो क्रिस्टल है, इस क्रिस्टल में से हमें दोबारा से नीडल को पास कर लेना है। नेक्स्ट हमें जिस सेंटर वाले बीड में से हमने नीडल को पास किया है, उसी बीड के अपोजिट डायरेक्शन में नीडल को पास कर लेना है और इस क्रिस्टल और बीड को नीटली सेट कर लेना है। इस तरीके से नीटली सेट करने के बाद नेक्स्ट हमें यहाँ पे एक दो अच्छे से नॉट्स बनाने हैं। ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के सेंटर में से नीडल को पास करते हुए यहाँ पे एक नॉट बनाना है, अच्छे से टाइट नॉट बनाना है। फिर से हमें इस एक बीड में से नीडल को पास कर लेना है और ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के सेंटर में से नीडल को पास करते हुए यहाँ पे हमें एक और टाइट नॉट बनाना है। इस तरीके से अच्छे से टाइट नॉट बनाने के बाद ये जो कॉर्नर वाला बीड है, इस बीड में से नीडल को पास कर लेना है। एक्सेस Cotton thread को हम कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं अभी एक पीस रेडी हो गया है। इन पीसेस को हमें एक साड़ी के लिए मिनिमम थर्टी टू थर्टी फाइव बनाने हैं। और अब नेक्स्ट हमें इन्हें पल्लू पे स्टिच करने के लिए इस टेप और मार्कर की मदद से एवरी वन इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। उसके बाद नॉर्मल सेविंग नीडल में two strands of cotton thread लेके एक नॉट डाल लेना है और अब हमें एक पीस लेना है। जहां हमने मार्क किया हुआ है उस मार्क के ऊपर इस Tringle shape के पीस को नीटली रखते हुए बैक साइड से इस नीडल को हम पास कर लेंगे। कॉर्नर वाला ये जो बीड है, इस बीड को हमें पहले स्टिच कर लेना है। नेक्स्ट हमें ये जो साइड वाला बीड है, इस बीड के नज़दीक से नीडल को पास करते हुए इस बीड में से भी नीडल को पास करके यहाँ पे हमें एक स्टिच करना है। उसके बाद ऊपर का ये जो बीड है, टॉप का बीड, इसे भी हमें स्टिच करते हुए थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास करना है। और अब नेक्स्ट हमें इस बीड में से नीडल को पास करते हुए नीडल के बैक साइड लेना है। लास्ट में हमें ये जो कॉर्नर वाला बीड है, इस कॉर्नर वाले बीड में से नीडल को पास कर लेना है। इस तरीके से ये जो ऊपर के जो बीड्स है, इन सभी बीड्स को हमें अच्छे से स्टिच कर लेना है। नेक्स्ट हमें नीडल को पल्लू के बैक साइड लेना है। इस तरीके से बैक साइड लेने के बाद पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड हमें यहाँ पे एक दो अच्छे से टाइट नॉट्स बनाने हैं। और अब नेक्स्ट हमें एक्सेस Cotton thread को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं ये एक पीस हमने स्टिच कर लिया है। इसी तरीके से बाकी सभी स्टिच करना है। फ्रेंड्स, इन सभी पीसेस को हमें स्टिच करके वर्क को रेडी कर लिया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.